चीन अक्सर अपनी नई-नई करतूतों की वजह से चर्चा में रहता है। पिछले तीन साल से वो वायरस की वजह से चर्चा में है। कुछ समय पहले वहां से नकली सूरज बनाने की खबरें सामने आई थी। अब चर्चा है कि चीन ने नकली चांद भी बनाया है। चीन साइंस और टेक्नोलॉजी के सेक्टर में लगातार बड़े कारनामे कर रहा है। नकली सूरज यानी आर्टिफिशियल सन के बाद अब चीन ने नकली चांद यानी कि आर्टिफिशियल मून भी बना लिया है। चीन का कहना है कि इस नकली चांद से बिजली खर्च में काफी कमी आएगी। यह चांद जीरो ग्रेविटी वाला है। रिपोर्ट के मुताबिक चीन के वैज्ञानिकों ने इस नकली चांद पर चुंबकीय शक्ति की परख की है। इसे बनाने के पीछे कई उद्देश्य हैं। इसका पहला मकसद भविष्य में चुंबकीय शक्ति से चलने वाले यान तैयार करना और ट्रांसपोर्टेशन के नए साधन खोजना है। इसके अलावा चीन चांद पर बस्ती भी बसाना चाहता है। China University of Mining and Technology के जियोटेक्निकल इंजीनियर ली रुइलिन ने कहा है कि वर्ष 2022 के अंत तक वह इस नकली चांद में काफी शक्तिशाली चुंबकीय शक्ति वाला वैक्यूम चैम्बर बना लेंगे, जिसका व्यास दो फीट होगा। इसके बाद इस चैम्बर को पत्थरों और धूल से भरकर चांद की तरह ही सतह बनाई जाएगी। सतह वाले एक्सपेरिमेंट के सफल होने के बाद इस प्रयोग को चांद पर भेजा जाएगा। बता दें कि वर्ष दो हज़ार उनतीस तक चीन चांद के दक्षिण ध्रुव पर एक इंसानी रिसर्च सेंटर बनाने की योजना पर काम कर रहा है। इस आर्टिफिशियल मून की एक और खासियत ये होगी कि बड़ी से बड़ी आपदा में भी ब्लैकआउट नहीं होगा। भूकंप और बाढ़ में भी नकली चांद रोशनी देता रहेगा। यह चांद स्ट्रीट लाइट पर आने वाले खर्च से भी सस्ता होगा। वैज्ञानिकों का दावा है कि 50 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में इस नकली चांद से होने वाली रोशनी से बिजली पर आने वाला खर्च हर साल एक दशमलव दो अरब युआन यानी सत्रह दशमलव तीन करोड़ डॉलर की बचत चीन कर सकता है। तो दोस्तों, क्या आप भी कोई आर्टिफिशियल मून या सन बनाने का सोच रहे हैं? और साथ ही में हमें कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।